जो मैंने आँखों से देखा है प्राइमेरी मटीरियल के अंदर आप तब रहजाएंगे कड़ी चेताबनी देते हुए सभी सांसदों को वापस जाने के लिए कहा हलकि इस बीच पता ये भी चला कि सांसदों की असली नाराजगी इस बात को लेकर थी कि रजनी पातिल को सस्पेंड क्यों किया गया आपको बता दें कि राजिसवा सांसद रजी पाटिल को एक वीडियो बनाने को लेकर सस्पेंड किया गया जो वीडियो भी अब सामने आया है बताये जा रहा है कि उन्होंने अनौफराइस तरीके से इस वीडियो को बनाया था जिसके बाद उनके खिलाफ इस कारवाई को किया गया और इसी मुद्दे को लेकर राज सवा में जोरदार शोर शराबा देखा गया शोर शराबा करने वालों में रागव चड़ा, संजय सिंग, इम्रान प्रताबगडी समेत कई नेता शामिल थे वो लगतार रजनी पाटिल का निलंबन वापस ले जाने की मांग कर रहे थे इसी पर धनकड बेहत गुसे में आ गए उन्होंने कहा कि मैंने जो वीडियो देखा है उसे देखकर आप इस्तब्द रह जाएंगे मैंने बहुत कम कारवाई की है जो कुछ देखा है मुझे मजबूर मत करिये वो सब कहने के लिए कि कैसे किया गया किस ने किया आपको बता दें कि जिस अनौथराइज वीडियो को लेकर आरूप लगाए जा रहा है उसमें कहा जा रहा है कि इसमें प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जिस वक्त राजसभा में भाशड दे रहे थे उस वक्त उन्हें गलत तरीके से शूट किया गया वो वीडियो देखते ही देखते सोचल मीडिया पर वाइरल हो गया और इस वीच पारलियामेंट का ये वीडियो भी ट्रेंट करता दिखा जिसमें कई सांसद एक साथ खड़े हुए हैं और सरकार के खिलाफ नारे लगा रहे हैं जबकि चियर पर खुद धनकड बैठे हुए हैं और प्रधार मंत्री मोदी जो हैं वो भाशर दे रहे हैं हलकि कॉंग्रेस नेता रजनी पाटियल खोद अपने खिलाफ हुई इस कारवाई को गलत मान रही हैं आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है नीचे अगर कॉमेंट सेक्षन में अपनी बात जरूर लिखे